स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने fitter mechanical education YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो AITT 110 Round B और 111 का जो भी मेरे भाई एग्ज़ाम देने के लिए बैठने वाले हैं उनके एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम डेट को लेकर। तो फ्रेंड्स, पहली बात तो ये है कि देखो भाई, RDAT ने लगभग एक साल हो गया अपना सारा जो प्रोसेस है बहुत स्लो करके रखा है, ठीक है। हमारा जो एग्ज़ाम था वो लगभग एक साल पहले कंडक्ट हो जाना था और अभी तक तो उसका रिज़ल्ट भी आ जाना था, ठीक है। लगभग तीन महीने बाद जो है रिज़ल्ट RDAT जारी कर देता है, ठीक है। लेकिन ये एक साल हो गया, RDAT ने सिर्फ क्या किया है, अपना डेट एक्सटेंड किया है, ठीक है। देखो भाई, प्रोसेस आपकी स्लो थी इसलिए आपने डेट एक्सटेंड की है, ठीक है। सारे स्टूडेंट का अगर पहले ही सारा कुछ क्लियर हो जाता है तो ये डेट एक्सटेंड नहीं होती है, बहुत पहले ही हमारा एग्ज़ाम हो चुका रहता, ठीक है। तो अगर हम मान के चलें तो लगभग एक साल हो गया है, एक साल से जो है हमारी डेट एक्सटेंड हो, होती जा रही है और कोई भी ऐसी फाइनल हमको एग्ज़ाम डेट जो है RDAT की तरफ से देखने नहीं मिल रही है, ठीक है। पहले उन्होंने जुलाई दी, फिर अक्टूबर दी, फिर then उसके बाद अब पूरा ये हमारा साल का एंड आ गया है। दिसंबर में उन्होंने 27 दिसंबर अपनी फाइनल डेट दी है कि भाई इस तारीख से आपका जो है एग्ज़ाम स्टार्ट होना चालू हो जाएगा, ठीक है। अब 10 तारीख से उन्होंने कहा था कि भाई आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। लेकिन आज जो है, ठीक है, दो दिन हो गए, हो चुके हैं 10 तारीख को गुजरे, आज 12 तारीख हो गई है, लेकिन ऑफिशियल साइट पे ऐसा कोई भी अपडेट नहीं है RDAT की तरफ से कि भाई स्टूडेंट का जो है कहीं ना कहीं एडमिट कार्ड की लिंक मिल जाए। मैं दोनों पोर्टल पे चेक कर रहा हूँ, एक तो IBM portal हो गया और एक विप्रो पोर्टल, ठीक है। देखो बहुत स्लो प्रोसेस किया RDAT ने, ठीक है। एक तो ये किया कि पहले तो सारे स्टूडेंट का पुराने वाले पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन था, फिर उनसे बोल दिया कि भाई आप नए IBM portal पर रजिस्ट्रेशन कर लो, ठीक है। तो उन्होंने उस पर किया, उसके बाद सारा उनका कॉन्ट्रैक्ट जनरेट हुआ, then उसके बाद प्रैक्टिकल सेशनल मार्क अपलोड हुए, ठीक है। उसके बाद किसी ने आधार वेरीफाई किया, तो बहुत मुश्किल से जो है उनका वहाँ पे सारा कुछ क्लियर हुआ, ठीक है। अब वहाँ पे भी क्लियर हो जाने के बाद जब फाइनल डेट आया कि भाई 10 तारीख से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना चालू हो जाएगा, तो उसमें भी जो है RDAT की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया कि भाई एक्चुअली सब स्टूडेंट बैठे थे कि भाई 10 तारीख से जो है स्टार्ट होना चालू हो जाएगा, तो हम लोग जो है आराम से स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है, हमारा एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे और एग्ज़ाम डेट जब फाइनल हो जाएगी तो उसके प्रिपरेशन जो है ठीक से चालू कर देंगे, ठीक है। लेकिन अभी भी स्टूडेंट ये सोच रहा है कि भाई 27 तारीख को मुश्किल है कि एग्ज़ाम हो, ठीक है। वो तो उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया है, लेकिन अभी भी स्टूडेंट के मन में ये चीज़ आ रही है कि भाई मुश्किल है कि 27 तारीख को ले लेगा, क्योंकि देखो वो तो अपने टाइम के अकॉर्डिंग चल ही नहीं रहा, जो, जो इन्होंने शेड्यूल बनाया था वो शेड्यूल बीत चुका है, उसके अकॉर्डिंग जो है RDAT चल नहीं रहा, ठीक है। तो अब बात यह है कि भैया कब तक जारी करेगा RDAT actually, ठीक है, कब तक जो है एडमिट कार्ड आएगा और कब तक जो है एक अप्रेंटिसशिप स्टूडेंट की जो है अप्रेंटिसशिप कंप्लीट होगी, ठीक है। लगभग एक डेढ़ डेढ़ साल हो गया है। कोई स्टूडेंट का तो 2020 से जो है 2019 हो गया है उनका 2019 को उन्होंने अप्रेंटिसशिप ख़त्म की थी और उनका जो है अभी तक एग्ज़ाम ही नहीं हुआ, ठीक है। तो भाई ये चीज़ जो है ना, ये चीज़ बहुत गलत है क्योंकि एक अप्रेंटिसशिप और आईटीआई स्टूडेंट का करियर केवल उसके आईटीआई और अप्रेंटिसशिप पर ही डिपेंड रहता है, ठीक है। ये जो प्रोसेस है ये बहुत फास्ट होनी चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। अब इसी में अगर डिले होगा तो भाई एक स्टूडेंट आखिर कब तक वेट कर सकता है, ठीक है। लगभग एक साल जो है एक स्टूडेंट वेट नहीं कर सकता, बहुत होता है एक साल, ठीक है। तो अभी अगर हम बात करें कि आखिर कब तक जो इसका एग्ज़ाम होगा, तो देखो भाई अभी जितना भी मेरा आरडीटी से कांटेक्ट हुआ है तो उन्होंने तो मुझे यही बताया है कि अभी जिन स्टूडेंटों के आधार में मुश्किल हो गई थी, आधार वेरीफाई नहीं हुआ था, या जिन स्टूडेंटों का कुछ इशू रहा था तो वो क्लियर हो रहा है। तो उन्होंने बताया कि दो तीन दिन में जो है हम हमारा जो एडमिट कार्ड है वो सारे स्टूडेंटों का जारी कर देंगे, ठीक है। तो मेरी ये उनसे जो है बात हुई है, इतनी ही जानकारी मुझे उनसे प्राप्त हुई है, ठीक है। इसके अलावा देखो भाई बहुत मुश्किल से फ़ोन उठाया, एक तो डिपार्टमेंट फ़ोन नहीं उठाता, सारे रीज़न में लगा के देख लिया मैंने, डिपार्टमेंट की तरफ से कोई फ़ोन ही नहीं उठाता, पहली बात तो ये है, ठीक है। जबकि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि भाई एक अप्रेंटिसशिप स्टूडेंट के लिए अगर किसी गवर्नमेंट ने किसी को बिठाला है तो उनका जो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि कोई भी अगर स्टूडेंट कांटेक्ट करे तो भाई उनके काम ही ये है कि आपको जो है सामने वाले को सलाह देना है, ठीक है। लेकिन फ़ोन नहीं उठाते, ठीक है, ये चीज़ जो है गलत है। तो उसके बाद इतनी जानकारी मैंने बहुत मुश्किल से प्राप्त की है। एक रीज़न में फ़ोन उठाया था तो उनका कहना ये था कि भैया अभी जो है इनका आधार में कुछ मिस्टेक हो रहा है और सारा कुछ जो इनका डॉक्यूमेंट्स में जो मिस्टेक रह गए थे वो चल रहे हैं, तो दो तीन दिन में जो है उनकी तरफ से अपडेट आ जाएगा इसको लेकर, ठीक है, उन्होंने ये कहा है, ठीक है। लेकिन फिर भी अब उनकी बात कितनी सच है ये चीज़ अपन नहीं कह सकते, लेकिन जो है आरडीटी की तरफ से मुझे यही आया था कि भाई मैंने सोचा कि ये इन्फॉर्मेशन मैं दे दूं, क्योंकि देखो हर स्टूडेंट वेट कर रहा है, ठीक है। रात में दस बार इंसान फ़ोन चेक करता है जो भी स्टूडेंट ने अपना अप्रेंटिसशिप कंप्लीट किया है कि भाई कोई लिंक ऐसी मिल जाए जिससे एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाए, लेकिन कोई भी रिस्पॉन्स आरडीटी की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं है, ठीक है। चाहे वो आईबीएम पोर्टल हो चाहे विप्रो पोर्टल हो, दोनों में कोई भी ऐसा अपडेट नहीं आया एडमिट कार्ड को लेकर कि भाई एक स्टूडेंट जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सके, ठीक है, जो कि ये बहुत गलत चीज़ है, ठीक है। एक स्टूडेंट ने बहुत इंतज़ार के लिए कर लिया है, मैं अगर मानूँ तो लगभग एक साल तक इंतज़ार किया है, जो कि बहुत होता है, ठीक है। पहली बात यह है कि अभी अगर एनसीएल की भर्ती आती है तो वो स्टूडेंट रह जाएंगे जो एनसीएल का एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, ठीक है। तो ये बहुत गलत चीज़ है, भर्तियाँ निकल जाती हैं, छूट जाती हैं और जो है स्टूडेंट वेट करता रह जाता है, तो ये ना बहुत गलत चीज़ है। कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को अपनी प्रोसेस तेज़ करनी चाहिए और इस चीज़ को जो है स्पीडली करना चाहिए कि भाई कोई स्टूडेंट का अगर कुछ रह गया है तो उनको जो है स्पीडली जो है पूरा कंप्लीट किया जाए, ठीक है। तो अभी तो ये है कि एक दो दिन और वेट कर लो, हो सकता है भाई कि कुछ ऑफिशियल अपडेट पे ऐसा आ जाए RDAT की तरफ से, DGT की तरफ से कि भाई आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना चालू हो जाए, ठीक है। तो मुझे यही इन्फॉर्मेशन देनी थी कि भाई लोग बहुत टाइम हो गया आपको वेट करते, ये आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ, ठीक है। तो ज़रा सा और वेट कर लें, लगभग एक दो दिन और वेट कर लें, देख लें कि भाई आखिर RDAT की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आ रहा है, ठीक है। उन्होंने तो यही कहा है कि भाई एक दो दिन और वेट कर लो। बाकी जिस तरह से उन्होंने डेट एक्सटेंड की है तो भाई RDAT की तरफ से तो मेरा विश्वास तो बिल्कुल बिल्कुल उठ गया है, ठीक है। क्योंकि भाई मैं भी अगर कभी स्टूडेंट रहा हूँ, मैं मैंने भी कभी पढ़ाई की है, तो ले ये चीज़ जो है ना मुझे भी एक अंदर से यार गलत फीलिंग आती है कि एक कोई कोई भी स्टूडेंट हो यार कि इस इस तरह का जो है नहीं होना चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। तो फ्रेंड्स यही इन्फॉर्मेशन देनी थी, जैसे ही कोई लिंक आएगी तो मैं आपको जो है अपडेट देने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। और RDT की तरफ से अगर कोई भी ऐसा ऑफिशियल अपडेट जारी होता है, वो तो मुझे लगता है लगभग दो तीन दिन में हो जाएगा अपडेट, तो मैं आपको जो है इस चैनल पे दे दूंगा फ्रेंड्स। तो यही जानकारी देनी थी। अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर देना और फ्रेंड्स अपनी तैयारी कंटिन्यू रखें, है ना, पढ़ाई जारी रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, बाय बाय।